गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम लोग पढ़ेंगे पुस्तक सुलभ भारती कक्षा आठवीं से अध्याय नंबर तीन, नाखून क्यों बढ़ते हैं। यह एक वैचारिक निबंध है और इसके लेखक है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो सबसे पहले हम लोग हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जन्म 1907 में उत्तर प्रदेश के बलिया जिले में हुआ। आप हिंदी, संस्कृत, बंगला एवं अंग्रेजी भाषाओं के ज्ञाता थे। वे हिंदी साहित्य के मौलिक निबंधकार, समालोचक एवं सांस्कृतिक विचारधारा के प्रवर्तक थे। इन्होंने शांति निकेतन में अध्यापन का कार्य किया था। द्विवेदी जी महाकवि रविंद्रनाथ टैगोर जी के सानिध्य में थे, सानिध्य यानी साथ में थे। इनके द्वारा लिखे गए निबंध इनकी अद्वितीय प्रतिभा के प्रमाण हैं। इन, इनकी प्रमुख कृतियां हैं अशोक के फूल, कल्पलता, बाणभट्ट की आत्मकथा, पुनर्नवा उपन्यास आदि। अब पाठ शुरू करने से पहले हम लोग इसके कठिन शब्दों पर ध्यान देंगे। तो चलिए देखते हैं शब्दार्थ। अल्पज्ञ मतलब थोड़ा जानने वाला, दयनीय दया करने योग्य, अपराधी अपराध करने वाला, जंगली हिंसक, वनमानुष वंदर की एक प्रजाति, हथियार शस्त्र, पाशवी यानी पशुवत जानवरों जैसा व्यवहार, पशुत्व यानी पशुता सेम चीज है, मनुष्यता मानवता, निर्बोध अज्ञान, लुप्त गायब हो जाना, घृणा नफरत, द्योतक यानी प्रतीक, चरितार्थता सार्थकता, त्याग बलिदान, संयम नियंत्रण, संस्कृत संस्कृति से संबंधित यानी हमारा कल्चर, आत्मबंधन स्वबंधन यानी सेल्फ कंट्रोल। अब बढ़ते हैं पाठ की ओर। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इस पाठ में क्या है, इस पाठ के जरिए लेखक हमें क्या संदेश देना चाहते हैं। तो ध्यान दीजिए इस पर। नाखून क्यों बढ़ते हैं, यह एक वैचारिक निबंध है। इस निबंध के माध्यम से लेखक कहते हैं कि जिस तरह नाखून बढ़ने पर हम उसे काट देते हैं, ठीक उसी तरह यदि किसी में बुरी आदतें आ जाए तो हमें उन्हें त्याग देना चाहिए। लाखों वर्ष पहले इंसान वनमानुष के जैसा था, अब उसे नाखूनों की जरूरत हुआ करती थी। आधुनिक युग में इंसान को नाखूनों की जरूरत नहीं होती है, अतः उसे काट कर फेंकना ही बेहतर है। लेखक ने मनुष्य को पशु से भिन्न बताते हुए निहित संयम, त्याग, श्रद्धा, जैसे गुणों का बखान किया है। यदि मनुष्य इन सारे गुणों को अपनाएगा तो उसका जीवन सफल हो जाएगा। अब बढ़ते हैं हम लोग पाठ की ओर। तो लेखक क्या कहते हैं, देखिए, बच्चे कभी-कभी चक्कर में डाल देने वाले प्रश्न कर बैठते हैं। अल्पज्ञ पिता बड़ा दयनीय जीव होता है। अल्पज्ञ यानी कम जानने वाला, थोड़ा जानकारी रखने वाला पिता बड़ा दयनीय जीव होता है। दयनीय यानी जिसके पास कोई ज्ञान न हो या बहुत कम ज्ञान हो। तो जब बच्चे कोई सवाल करते हैं उनसे तो उनकी जो स्थिति होती है वो काफ़ी दयनीय जैसी लगती है। मतलब वो समझ नहीं पाते हैं कि मैं उन्हें कैसे जवाब दूँ, क्या जवाब दूँ। मेरी छोटी लड़की ने जब उस दिन पूछ लिया कि आदमी के नाखून क्यों बढ़ते हैं तो मैं कुछ सोच ही नहीं सका। लेखक कह रहे हैं कि जब मेरी लड़की मुझसे एक सवाल कर दी कि आदमी का नाखून क्यों बढ़ता है तो मैं कुछ बता नहीं पाया, कुछ सोच नहीं पाया कि क्या बताऊं। हर तीसरे दिन नाखून बढ़ जाते हैं, काट दीजिए, वे चुपचाप दंड स्वीकार कर लेंगे। पर निर्लज अपराधी की भांति छूट छूटते ही फिर जैसे के तैसे हो जाते हैं। आखिर ये इतने बेहया क्यों है? लेखक कह रहे हैं कि यह नाखून ऐसा है कि हर दो दिन में हम काटते हैं, दो दिन चार दिन बाद काटते हैं और फिर ये नाखून बढ़ जाते हैं। आखिर ये इतने निर्लज अपराधी की भांति छूटते ही फिर जैसे के तैसे हो जाते हैं। यानी निर्लज अपराधी, निर्लज मतलब समझ रहे हो, जिन्हें लज्जा ना हो, यानी बेशर्म। तो ऐसा अपराध ये लोग क्यों करते हैं? ऐसे अपराधी ये नाखून क्यों है कि जैसे हम काटने के बाद छोड़ते हैं ये फिर वापस बढ़ जाते हैं। आखिर ये इतने बेहया क्यों है? बेहया मतलब भी बेशर्म होता है, निर्लज, वही शब्द। कुछ लाख ही वर्षों की बात है जब मनुष्य जंगली था, वनमानुष जैसा। वनमानुष यानी बंदर की तरह। पहले की बात है जब मनुष्य कैसा था? बंदर की तरह था। उसे नाखून की जरूरत थी। उस समय मनुष्य को नाखून की जरूरत थी। उसकी जीवन रक्षा के लिए नाखून बहुत जरूरी थे। असल में वही उसके अस्त्र थे। अस्त्र यानी हथियार, वेपन। दांत भी थे, पर नाखून के बाद ही उनका स्थान था। धीरे धीरे वह अपने अंग से बाहर की वस्तुओं का सहारा लेने लगा। पहले मनुष्य नाखून और दांत का इस्तेमाल करता था, लेकिन धीरे धीरे वह अपने अंग से बाहर की वस्तुओं का सहारा लेने लगा, यानी कुछ हथियार बनाने लगा। उसने हड्डियों के भी हथियार बनाए। मनुष्य धीरे धीरे और आगे बढ़ा। उसने धातु के हथियार बनाए। धातु यानी लोहा, पीतल जैसे चीजों को धातु कहते हैं। इतिहास आगे बढ़ा। कभी कभी मैं हैरान होकर सोचता हूँ कि मनुष्य आज अपने बच्चों को नाखून न काटने पर डांटता है। लेखक कह रहे हैं कि कभी कभी मैं सोचता हूँ कि एक समय ऐसा था जब हमें अपने नाखून और दांत का ही सहारा लेना पड़ता था, लेकिन आज मनुष्य अपने बच्चों को नाखून बढ़ाने से डांटता है। वे रोज बढ़ते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि मनुष्य अब नाखून को नहीं चाहता। लेखक कह रहे हैं कि अब मनुष्य में जरूर अच्छी आदतें आ गई है, यानी मनुष्य पशुता को त्याग रहा है। पशुता यानी पशु जैसा व्यवहार को त्याग रहा है और वो नाखून जैसी चीज़ों को नहीं चाहता है। ये उसकी भयंकर पाशवी वृत्ति के जीवन जीवंत प्रतीक है। यानी नाखून जो है वह मनुष्य के पाशवी वृत्ति के जीवंत प्रतीक है। यानी मनुष्य पशु थे यह बताने के लिए काफ़ी है कि मन, मनुष्य के पास नाखून थे। मनुष्य की पशुता को जितनी बार भी काट दो वह मरना नहीं जानती। लेखक कह रहे हैं कि कुछ आदतें ऐसे होते हैं मनुष्य के जो उस जितनी बार भी ख़त्म करने की कोशिश करो पर वह जल्दी ख़त्म नहीं होती है।
आगे लेखक कहते हैं कि अगर आदमी अपने शरीर की, मन की और वाक की अना अनायास घटने वाली वृत्तियों के विषय में विचार करे तो उसे अपनी वास्तविक प्रवृत्ति पहचानने में बहुत सहायता मिले। मनुष्य की नख बढ़ा लेने की जो सहजता वृत्ति है, वह उसके पशुत्व का प्रमाण है। उन्हें काटने की जो प्रवृत्ति है, वह उसकी मनुष्यता की निशानी है।
इसका मतलब है कि यहाँ पर लेखक यह कहना चाह रहे हैं कि यदि व्यक्ति अपनी आदतों को पहचानने की क्षमता रखे तो वह समझ जाएगा कि वह पशुता की ओर जा रहा है या मनुष्यता की ओर। जैसे नाखून का बढ़ना यदि हमें अच्छा लगता है, इसका मतलब हम पशुता की ओर जा रहे हैं, यानी हम जंगली बनना पसंद कर रहे हैं। और यदि हमें नाखून बढ़ाना नहीं पसंद है, हम उसे काटते हैं या हमेशा साफ करते हैं, तो ये हमारी मनुष्यता है, यानी हमारी अच्छी आदत है। आगे लेखक कह रहे हैं कि मेरा मन पूछता है मनुष्य किस ओर बढ़ रहा है, पशुता की ओर या मनुष्यता की ओर, अस्त्र बढ़ाने की ओर या अस्त्र काटने की ओर। लेखक कह रहे हैं कि मैं यह जानना चाहता हूँ कि मनुष्य जो है वह किस ओर बढ़ रहा है। अब एक तरफ मनुष्य अपने नाखूनों को काट करके यह साबित करना चाह रहा है कि वह मनुष्यता की ओर बढ़ रहा है, लेकिन दूसरी ही तरफ जब मनुष्य अस्त्र शस्त्र बना रहा है, इसका मतलब कि वह फिर पशुता की तरफ बढ़ रहा है। तो लेखक कह रहे हैं कि मेरी निर्बोध बालिका ने मानो मनुष्य जाति से ही प्रश्न किया है, जानते हो नाखून क्यों बढ़ते हैं, वह हमारी पशुता के अवशेष है। कह रहे हैं कि मेरी बच्ची ने सिर्फ मुझसे सवाल नहीं किया बल्कि पूरे मनुष्य जाति से ही सवाल किया है कि आप जानते हो नाखून क्यों बढ़ते हैं, वो हमारी पशुता के अवशेष हैं। अवशेष यानी बचा हुआ भाग है, जो हमारे अंदर थोड़ा सा पशुता रह गया है, वह बचा हुआ भाग ना, नाखून यह बताता है कि हम पशु थे। मैं भी पूछता हूँ, जानते हो ये अस्त्र शस्त्र क्यों बढ़ रहे हैं, ये हमारे पशुता की निशानी है। तो लेखक कह रहे हैं कि जिस तरह से बच्ची यह कह रही है कि हमारा नाखून बढ़ना हमारी पशुता की निशानी है, उसी तरह से जब हम अस्त्र शस्त्र बढ़ा रहे हैं, यानी जो हमारा भ्रष्टाचार बढ़ रहा है, जो हम लोगों को मारने के बारे में सोचते हैं, लोगों के लिए गलत गलत हथियार या चीज़ों चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, तो यह भी तो पशुता की ओर ही जा रहा है। स्वराज होने के बाद स्वभावतः ही हमें हमारे नेता और विचारशील नागरिक सोचने लगे हैं कि इस देश को सच्चे अर्थ में सुखी कैसे बनाया जाए। कहने कि जब हमें स्वराज मिला यानी हम स्वतंत्र हुए, तब से हम यह सोचना सोचते हैं कि हम सुखी कैसे रहें, या नेता सोचते हैं कि देश को सुखी कैसे बनाया जाए। हमारी परंपरा महिमामयी है। हमारी जो परंपरा है वह महिमामयी है। महिमामयी मतलब गुणगान के लायक है, बखान के लायक है, और संस्कार उज्जवल हैं। और हमारे देश के जो संस्कार है वो प्रकाशमय है, क्योंकि अपने आप पर अपने आप द्वारा लगाया हुआ बंधन हमारी संस्कृति की बहुत बड़ी विशेषता है। लेखक कह रहे हैं कि हमारी विशेषता क्या है? हमारा विशेषता जो है अपने आप पर अपने आप द्वारा लगाया हुआ बंधन, यानी हम जो खुद के लिए कुछ नियम बना लेते हैं उस नियम को पालन करने के लिए भी हम खुद ही मजबूर होते हैं। यहाँ हमें किसी कोई आकर के हमारे ऊपर प्रेशर नहीं देता कि आपके लिए जो नियम बना है वो उसे आपको मानना है। हम अपने द्वारा बनाए गए अपने सारे नियमों का पालन भी खुद ही करते हैं। हमारी संस्कृति की बहुत बड़ी विशेषता है और ये ऐसा करना है हमारी संस्कृति की बहुत बड़ी विशेषता है।
आगे लेखक कहते हैं कि मनुष्य पशु से किस बात में भिन्न है? उसमें संयम है। संयम यानी कंट्रोल, दूसरे के सुख दुख के प्रति संवेदना है, यानी दूसरे के दर्द को समझने की भावना है, श्रद्धा है यानी आस्था है, तप है, तप मतलब तपस्या, और त्याग है, त्याग मतलब किसी के लिए कुछ कर देने की क्षमता रखना। इसलिए मनुष्य झगड़े टंटे को अपना आदर्श नहीं मानता। कह रहे हैं कि इसीलिए मनुष्य झगड़ा लड़ाई नहीं करना चाहता, क्योंकि ये सारी गुणें उनके अंदर है। गुस्से में आकर चढ़ दौड़ने वाले अविवेकी को बुरा समझता है। जो व्यक्ति गुस्से में आकर के चढ़ दौड़ते हैं यानी लड़ने के लिए उतारू हो जाते हैं, उन्हें मनुष्य अविवेकी समझते हैं। अविवेकी मतलब बुद्धिहीन समझते हैं। वचन, मन एवं शरीर से किए गए असत्य आचरण को गलत मानता है। और मनुष्य में की क्या गुण है कि वो अगर अपने मन से, अपने वचन से कोई गलत काम किया है तो उसे, असत्य काम किया है तो उसे गलत मानता है। ये सारे गुण किसमें है? मनुष्य में है। इसीलिए मनुष्य जो है वो पशु से भिन्न है, भिन्न यानी अलग है।
ऐसा कोई दिन आ सकता है जब मनुष्य के नाखूनों का बढ़ना बंद हो जाएगा। प्राणी शास्त्रियों का ऐसा अनुमान है कि मनुष्य का अनावश्यक अंग उसी प्रकार झड़ जाएगा जिस प्रकार उसकी पूंछ जड़ गई। यहाँ पे लेखक कह रहे हैं कि प्राण प्राणी शास्त्री जो हैं, उनका प्राणी शास्त्री मतलब जीव जंतुओं का ज्ञान रखने वाला व्यक्ति जो है, उनका कहना है कि मनुष्य का नाखून उसी प्रकार से झड़ जाएगा जिस प्रकार से पशुओं के पूंछ झड़ जाते हैं। समय के साथ पूंछ जैसे झड़ने लगते हैं वैसे ही मनुष्य का नाखून भी झड़ जाएगा। उस दिन मनुष्य पशुता, मनुष्य की पशुता भी लुप्त हो जाएगी। उस दिन मनुष्य के अंदर जो पशुता वाली व्यवहार है वो भी लुप्त हो जाएगी, मतलब खत्म हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी।
शायद उस दिन वह मरण शास्त्रों का भी प्रयोग भी बंद कर देगा। और कह रहे हैं लेखक कि शायद उसी दिन जिस दिन मनुष्य का नाखून का बढ़ना बंद हो जाएगा, उसी दिन से मनुष्य मरण शास्त्रों का भी प्रयोग बंद कर देगा, यानी अस्त्र शस्त्रों का भी प्रयोग करना बंद कर देगा जो किसी के मार, किसी को मारने के लिए करते हैं। नाखून का बढ़ना मनुष्य के भीतर की पशुता की निशानी है। जो नाखून बढ़ते हैं मनुष्य के, उसके ये निशानी है कि वो पहले पशु थे, या अभी भी अगर उसको रखते हैं संहार करने के लिए, वार करने के लिए, किसी को मारने के लिए, तो यह उसकी साफ निशानी निशानी है कि मनुष्य पशु था या पशु है। और उसे नहीं बढ़ने देना मनुष्य की अपनी इच्छा है, अपना आदर्श है। और मनुष्य उसे काटता है, उसे साफ करता है, उसे नहीं बढ़ने देता है। इससे पता चलता है कि मनुष्य आदर्श है, अच्छा इंसान है। मनुष्य में जो घृणा है, जो अनायास बिना सिखाए आ जाती है, घृणा यानी नफरत, वह पशुत्व का द्योतक है। मनुष्य में जो किसी से नफरत करने वाली आदत है, वह किस चीज़ की द्योतक यानी पहचान, पशुत्व यानी पता है आपको, मैंने पहले ही बताया है, पशु जैसा व्यवहार, जान, जानवर। तो मनुष्य में जो घृणा है, जो अनायास बिना सिखाए आ जाती है, वह क्या है, पशुत्व का द्योतक है। यानी मनुष्य के अंदर जो किसी से नफरत करने की, घृणा करने की, नफरत करने की जो आदत आती है, वह पशुत्व का द्योतक है, यानी पशु होने का निशानी है। अपने को संयत रखना, दूसरे के मनोभाव का आदर करना मनुष्य का स्वधर्म है। अपने ऊपर कंट्रोल रखना, दूसरे का आदर भाव करना, यही मनुष्य का धर्म है। बच्चे यह जाने तो अच्छा हो कि अभ्यास और तप से प्राप्त वस्तुएं मनुष्य की महिमा को सूचित करती है। जैसे लेखक कह रहे हैं कि आप लोग को मालूम होना चाहिए कि जो हम अभ्यास करके, तप करके अगर कोई चीज़ पाते हैं तो उसकी मनुष्य की महिमा को सूचित करती है। अभ्यास और प्राप्त करके पाए गए चीज़ मनुष्य के जीवन को सफल करता है। मनुष्य की चरितार्थता प्रेम में है, मैत्री में है। मनुष्य होना और मनुष्य की सफलता किसमें है? प्रेम में है, मैत्री में है, यानी दोस्ती से जीने का भाव रखने में है, त्याग में है, अपने को सबके मंगल के लिए निःशेष भाव से दे देने में है और दूसरे के सुख के लिए उनके दुखों में शामिल हो जाना, ऐसा भाव रखने से ही हमारा मनुष्य होना चरितार्थ है, यानी सार्थक है। नाखूनों का बढ़ना मनुष्य की उस अंध सहजात वृत्ति का परिणाम है जो उसके जीवन में सफलता ले आना चाहती है। उसको काट देना उस स्वनिर्धारित आत्मबंधन का फल है जो उसे चरितार्थता की ओर ले जाती है। कहना है कि नाखूनों का बढ़ना एक स्वाभाविक जो पहले से रह चुका है वो गुण है, लेकिन उसे काट करके मनुष्य यह साबित करता है कि हम अच्छे बन सकते हैं, अच्छे राह पर जा सकते हैं। नाखून बढ़ते हैं तो बढ़े, मनुष्य उन्हें बढ़ने नहीं देगा। लास्ट में लेखक कह रहे हैं कि नाखून अगर बढ़ते हैं तो बढ़े, हम मनुष्य उन्हें बढ़ने नहीं देंगे। कहने का मतलब कि संसार में बुराइयां भी है, लेकिन हम उस बुराई को फैलने नहीं देंगे और अपने अंदर आने नहीं देंगे।
तो समझे बच्चे, इस पाठ से हमें क्या सीख मिलता है? हमें सद्गुणों को स्वीकार करना चाहिए एवं दुर्गुणों को त्याग करना चाहिए। नाखून का बढ़ना पशुता की निशानी है। किसकी निशानी है? पशुता की निशानी है। यदि बुरी आदतें आ जाए तो हमें उनका त्याग करना चाहिए। अस्त्रों शस्त्रों का प्रयोग सकारात्मक कार्य के लिए करना चाहिए। सकारात्मक मतलब अच्छे कार्य के लिए करना चाहिए। हमें संयम, त्याग, श्रद्धा, मैत्री, तप एवं त्याग जैसे गुणों को अपनाना चाहिए और इन्हें अपनाने से प्रत्येक व्यक्ति का व्यक्तित्व और जीवन सफल हो जाएगा, इसका भी हमेशा ध्यान रखना चाहिए।